तो दोस्तों क्या आपको पता है कि आप एक ही सिंगल आइफोन में मुल्टिपल एपल आईडी यूज कर सकते हैं मुल्टिपल का मतलब दोस्तों एंड्रोइड फोन की तरह नहीं कि आप अनेक को ही जीमेल अकाउंट यूज कर पाएं वैसे नहीं बट आप दो जो हैं एपल आइडी एक सिंगल आइफोन में यूज कर सकते हैं वो कैसे सबसे बहले आपको चले जाना है सैटिंग्स में Settings में आने के बाद दोस्तों आपको Main जो आपकी Apple ID दिखाई देती है उसके उपर आपको क्लिक करना है वहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी Main Apple ID देखने को मिलती है इसके नीचे दो options देखने हूं मिलेगी iCloud और iTunes and Apple Store या App Store iTunes and App Store पे हम simply क्लिक करते हैं यहाँ पर आने के बाद दोस्तों iTunes and App Stores में आपको उपर गी और अपनी Apple ID देखने हो मिलेगी Apple ID जहां पर दिखती है आपको वहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद Apple ID पे क्लिक करने के बाद आपको options देखने हो मिलेगी View Apple ID Sign Out तो simply हमें sign out पे click कर देना है तो जैसे ही आप sign out पे click करेंगे यह देखे दोस्तों आपकी जो Apple ID है वो iTunes और App Store से हट चुकी है अब आपको करना क्या है आपकी main जो Apple ID होगी दोस्तों वो देखे वैसे ही बरकरार है वो नहीं हटी तो tension लेने की बाद नहीं अब दुबारा से आपको जो है iTunes और App Store में आना है यहां पर आने के बाद आपको यहां पर पुछेगा कि आप इसी सेम जो Apple ID है इसी से continue करना जाते हैं या नहीं तो हम simply note पे click करेंगे note पे click करने के बाद दोस्तों यह देखिए आपको Apple ID दुबारा से भने की जो forum है वो देखने को मिलेगा आप simply इसमें अपनी नई Apple ID या कोई भी another Apple ID फिल कर सकते हैं और continue कर सकते हैं दोस्तों इसका फाइदा क्या है आपको मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि आप कैसे अपने दोस्त के new Apple iPhone से login करके कैसे iOS 12 में Netflix यूज कर सकते हैं तो वहां पर ये फीचर जो है बहुत ज्यादा काम आता है क्योंकि आप अगर दोस्त का फोन ले ले दोस्त का iPhone ले ले जो की latest Android वर्जन पे तो आप iOS 13 का जो वो दिक्कत आती है एप नहीं यूज कर पाते iOS 12 में वो आपकी solve हो जाती है तो ये फीचर बहुत ज्यादा helpful है तो अमीद करता हूँ आपके लिए वीडियो helpful होगी अगर वीडियो helpful हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना for further more informative वीडियो थैंक यू, that's all